डायमंड कॉलोनी नवरत्न कॉम्प्लेक्स के पौष इलाके में दो वृद्ध महिला की दिन दहाड़े हत्या कर जेवरात लूटने वाली आरोपी महिला को आज अम्बा माता पुलिस ने कोर्ट में पेश किया। कोर्ट ने गिरफ्तार महिला को सात दिन के रिमांड पर भेजा है। पुलिस ने बताया कि डायमंड कॉलोनी में डबल मर्डर के मामले में महिला आरोपी मारिया पत्नी मुस्तनसिर बोहरा उम्र बत्तीस साल निवासी सेफी मस्जिद के पास सलुम्बर हाल 28 मातवाड़ी मेवाड़ हॉस्पिटल के पास थाना सुखेर Udaipur को कुवैत जाने से पहले गिरफ्तार किया। पूछताछ से यह पाया गया कि आरोपी मारिया का पति कुवैत में रहता है। आरोपी महिला ने पैसे शेयर बाजार में लगाने से करीब 30 लाख रुपए का घाटा होना बताया, जिससे दोनों मृतका के जेवरात लूटने के लिए हत्या करना बताया है। आरोपी महिला मारिया मृतका हुसैना बाई के बहन जुबेदा के लड़के मुस्तनसिर बोहरा की पत्नी है, जिसने उसके घर में रहकर काम करने वाले परिवार के नवरात्रा कर गांव जाने पर हुसैना बाई के घर जाना बताया। घटना वाले दिन आरोपी मारिया घर के नीचे के फ्लोर में घुस अपना पहना हुआ बुर्का उतारकर लोअर व टी शर्ट में मुंह ढककर लोहे की छोटी रोड छुपाकर मृतका हुसैना बाई के कमरे में पहुंची, जहां मृतका हुसैना बाई टीवी देख रही थी, जिसका पीछे से उसका मुंह दबाया गया, जिससे मृतका हुसैना बाई द्वारा आरोपी महिला का मुंह पर ढका हुआ कपड़ा हटा लेने से उसकी पहचान हो गई, जिससे आरोपी महिला ने मृतका हुसैना बाई को मुंह दबाकर व लोहे की छोटी रोड से सिर पर वार कर मार दिया। फिर मृतका हुसैना बाई पहने हुए जेवर उतारकर एवं अलमारी में रखे जेवर निकालकर जाने लगी तो उसी समय दूसरे कमरे से मृतका हुसैना बाई की बहन मृतका सारा बाई के उठकर आने से उसको भी मुंह दबाकर मारा एवं सिर पर भी रोड से वार कर मार दिया। उसके बाद जेवरात लूट कर वहां से निकल गई तथा दूसरे दिन वापस पेट्रोल ले जाकर घर के नीचे फ्लोर में छिड़काव कर बिछाई हुई चटाई पर आग लगा दी, जिससे घर में आग लगने की घटना का रूप दिया जा सके तथा मृतका वारदात करने के बाद लूटे हुए गहनों में से कुछ गहनों को बैंक रखकर लोन भी ले लिया ताकि पुलिस को तलाशी के दौरान नहीं मिले।